हेलो दोस्तों, क्या हाल है आप सभी के? मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी की तैयारी बहुत बढ़िया चल रही होगी। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे gk की क्या preparation strategy होनी चाहिए फॉर cgl and CHSL 2019। जितने भी दिन आपके पास बचे हैं preparation के, उसमें आप मैथ्स करेंगे, रीजनिंग करेंगे, इंग्लिश करेंगे, लेकिन जो gk अपने आप में है इसका सिलेबस थोड़ा सा वास्ट है एंड आपको ये पॉइंट समझना पड़ेगा। इसमें आपको स्मार्ट वर्क करना है, तभी आप ssc ओरिएंटेड अपनी तैयारी कर पाएंगे एंड अपना टाइम भी बचा पाएंगे, जिससे आप बाकी सभी सब्जेक्ट्स पे फोकस कर सके। मैं आप सभी को वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता देता हूँ कि हर एक चीज़ मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ, तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर पसंद आती है वीडियो को लाइक ज़रूर करना, जिससे कि आगे भी मैं आपको जल्दी से जल्दी ऐसे कंटेंट देने के लिए मोटिवेटेड रहूँ। सबसे पहले अगर मैं आपसे बात करूँ तो जनरल अवेयरनेस की, तो खास बात इसकी ये है कि इसमें एक दो नहीं, इसमें बहुत सारे छोटे छोटे ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिन्हें आपको सभी को कवर करना होता है, जैसे कि हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है, physics, chemistry, bio, static, current affairs. हर एक चीज़ का मैं यहाँ पे आपसे डिस्कशन करूँगा, कैसे कैसे क्या क्या तैयार करना है, हर एक बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। सबसे पहले अगर मैं स्टार्ट करता हूँ हिस्ट्री से, तो हिस्ट्री के अंदर आपको पूरी हिस्ट्री बिल्कुल भी नहीं पढ़नी है। आप देखो स्मार्ट वर्क थोड़ा सा करो, जो एग्जाम ज़्यादा पूछता है, जो tcs या ssc आपसे ज़्यादा पूछता है, सबसे पहले वो पढ़ के जाओ। अगर मैं हिस्ट्री का भी आपको एक डिवीजन देता हूँ तो हिस्ट्री अपने आप में भी तीन हिस्सों में टूटती है, जो कि एंशिएंट है, मिडीवल है। अब आपको एक पॉइंट समझना पड़ेगा कि इसमें से आपको तीनों एक साथ नहीं पढ़ सकते प्रैक्टिकली, तो आपको स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। जो सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले आपको वो पढ़ना है जो कि मिडीवल है। अगर मैं cgl 18 की बात करूं, सबसे ज़्यादा सवाल मिडीवल से पूछे गए हैं। उसके अंदर भी कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, जैसे कि मुगल डायनेस्टीज़ का जो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है कि पहले बाबर आया, फिर हुमायूं आया, फिर अकबर आया, ये जो पूरा सीक्वेंस है ये आपको याद करना है। ये ये सीक्वेंस याद करने के बाद दिल्ली सल्तनत जो है ये आपको याद करनी है, जो आपकी स्लेव डायनेस्टी आई, वहाँ से आगे तक चलते चलते जब तक आप मुगल तक नहीं पहुँचते आपको सारी डायनेस्टीज़ के फाउंडर याद करने हैं। मैं क्लियरली यहाँ मेंशन कर देता हूँ, अपनी कॉपी पेन आप लेके बैठो, फाउंडर आपको ज़रूर याद करने हैं एंड सीक्वेंस आपको ज़रूर याद करना है। और मिडीवल में भी आप ध्यान देना, मिडीवल में दो पार्ट बनते हैं। अगर मैं 1707 की बात करता हूं तो इससे इधर आप जितना होगा मिडीवल में लेंगे, लेकिन इसके आगे का जो डिक्लाइन या डाउनफॉल ऑफ मुगल एम्पायर है वो सब मॉडर्न में कवर होता है। मिडीवल के बाद आपको मॉडर्न पढ़ना है एंड उसके बाद एंशिएंट पढ़ना है। इसका रीज़न ये है कि मॉडर्न आपको अगर स्कूल में आपने थोड़ा बहुत पढ़ा है तो आपके लिए थोड़ा सा ईजी रहेगा as compare to ancient, and syllabus भी मॉडर्न का जो है वो आपका एग्जाम ओरिएंटेड रहेगा। तो मैं आपको सजेशन ये दूंगा, सबसे पहले आप मिडीवल करेंगे, फिर आप मॉडर्न करेंगे, फिर आप करेंगे एंशिएंट। इस सीक्वेंस में आपको हिस्ट्री पढ़नी है। और सबसे पहले मिडीवल में आपको क्या पढ़ना है, आपको सबसे पहले दिल्ली सल्तनत पढ़नी है, मुगल साम्राज्य पढ़ना है, उसके जो फाउंडर्स हैं उसकी जो सीक्वेंस है वो पढ़ना है, और उनसे जुड़े मॉन्यूमेंट्स पढ़ने हैं, ये आपको स्टैटिक में बहुत काम देंगे कि अगर आपने पढ़ा शाहजहाँ तो उसके साथ आपको सिर्फ ताजमहल नहीं पढ़ना है, उसके साथ आपको लाल किला भी पढ़ना है, जामा मस्जिद भी पढ़नी है, जिससे कि आप ऑटोमेटिकली चीज़ों को याद करते जाएंगे। इसके बाद अगर मैं आपसे पॉलिटी की बात करता हूँ तो पॉलिटी में सबसे पहले हमारा ध्यान जाता है आर्टिकल्स पे, लेकिन आर्टिकल से पहले आपको क्या पढ़ना है, क्योंकि लिमिटेड है तो आपके लिए ईजी रहेगा। एक तो पार्ट्स पढ़ने हैं, पार्ट्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, फटाफट से कॉपी पेन उठा लो। इससे क्या है, पार्ट्स एक बार आप पढ़ोगे तो आर्टिकल्स की संख्या आपको याद करने में आसान रहेगा। इसके बाद आपको स्केड्यूल्स पढ़ने हैं। ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत छोटी हैं, बहुत जल्दी आप याद कर सकते हो। <clears throat> एक बार आप पार्ट्स कवर कर लोगे तो आपके लिए आर्टिकल्स, जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है जिसमें मैं स्टार बना रहा हूँ यहाँ पे, सिर्फ आपको वही याद करने हैं, सारे आर्टिकल्स आपको नहीं पढ़ने हैं। जो जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे प्रेसिडेंट की पावर से जुड़ा हुआ कोई है, इलेक्शन कमीशन की पावर से जुड़ा हुआ कोई है, या फिर फंडामेंटल राइट्स कहाँ से कहाँ तक जाते हैं, ये पॉइंट्स आपको सबसे पहले कवर करने हैं। इसके बाद आपको कवर करने हैं अमेंडमेंट्स। अमेंडमेंट्स में अगेन सारे अमेंडमेंट्स कवर करना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। You are not preparing for UPSC, आप यूपीएससी की तैयारी नहीं कर रहे हैं, आप ssc की तैयारी कर रहे हैं, तो सवाल भी आपसे उसी हिसाब से पूछे जाएंगे। अमेंडमेंट्स में एक तो सबसे पहला आपको याद करना है, वो कभी कभी आप ये मान के चलो पूछ लेता है कि सबसे पहला अमेंडमेंट कौन से सन में हुआ था। एक फोर्टी सेकेंड आपको याद करना है, फोर्टी फोर्थ आपको याद करना है, और अगर कोई लेटेस्ट चेंज हुआ है आपका, आपको ये याद करना है। सबसे पहले आपको ये याद करना है, उसके बाद आप और कुछ पढ़ेंगे। मुझे उम्मीद है आपको बात समझ आ रही होगी। ये सब मैं प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद आपके tcs के द्वारा कराएगा ssc के पेपर्स का, उसके बाद मैं आपको बता रहा हूँ। स्मार्ट वर्क यही रहेगा कि इस तरीके आप पढ़ो तभी आपका फ़ायदा होगा। अगर मैं इसके बाद ज्योग्राफी की बात करता हूँ तो number one point without any doubt river system आपको पूरा पढ़ना है। स्पेसिफिकली रिवर सिस्टम में आपको ट्रिब्यूटरीज पढ़नी है, उसके बाद पढ़ने हैं डैम्स, इसे पढ़ने के बाद आपको पढ़ने हैं माउंटेन पासेस। ये वो टॉपिक्स मैं आपको बता रहा हूँ जो सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं आपके। माउंटेन पासेस से बहुत सवाल आए हैं। ये स्टैटिक के भी देखो, ज्योग्राफी बहुत क्लोजली जुड़ी है स्टैटिक से। अगर आप ज्योग्राफी अच्छे से पढ़ते हो तो ऑटोमेटिकली स्टैटिक भी आपकी बहुत अच्छी हो जाती है, क्योंकि आप प्रैक्टिकली देश को समझते हो। तो माउंटेन पासेस आप यहाँ पे समझोगे तो ऑटोमेटिकली आप उसे स्टेट से लिंक करने लग जाओगे, एरिया से, माउंटेन रेंजेस से, तो ऑटोमेटिकली धीरे धीरे पैटर्न आपके दिमाग में बनता जाएगा। इसे करने के बाद आपको यहाँ पर जो पढ़ना है, करेंसीज पढ़नी है सबसे पहले, करेंसी एंड कैपिटल। ये सवाल 101% आता ही आता है। कभी आपसे फिनलैंड की पूछ लेगा, कभी इसी को घुमा के पूछ लेगा हेलसिंकी की कंट्री बताओ, कभी आपसे पूछ लेगा दुबई या फिर सऊदी अरेबिया की आपसे बात कर लेगा, अमान की बात कर लेगा, बहरीन की बात कर लेगा कि उसकी कैपिटल बता दो, करेंसी बता दो। तो ये सवाल जो है बिल्कुल फिक्स हैं। एंड बेस्ट पार्ट ये है, एक तीर से दो निशाने वाली बात है कि यहाँ पर आपका ज्योग्राफी भी कवर होता है एंड आपका स्टैटिक भी कवर होता है। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करता हूँ इकोनॉमिक्स की, तो इकोनॉमिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जो बहुत वास्ट है, जिससे बहुत सारे सवाल इस बार नहीं पूछे गए हैं, लेकिन कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आप अगर अच्छे से पढ़ के जाओगे तो आपको ऐसा है फ्री के नंबर वहाँ मिलेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक उसमें है इन्फ्लेशन।
इन्फ्लेशन के जितने टाइप्स हैं, चाहे वो स्टैगफ्लेशन है, हाइपर इन्फ्लेशन है, जितने भी टाइप्स है, या डीफ्लेशन क्या होता है, डिसइन्फ्लेशन क्या होता है, इन्फ्लेशन अगर आप पूरा एक टॉपिक अच्छे से कवर करते हो, आप ये मान के चलो बहुत फ़ायदा होगा। इसके अलावा कर्व्स या बोलो ग्राफ्स, कुछ ऐसे कर्व्स है, लॉरेंस कर्व हो गया जैसे, ये कर्व सीधे सीधे आपको मिल जाएंगे, सीधे सीधे आपको इन्हें एक बार अच्छे से समझना है किस किस के बीच में वो कर्व है, आपको एग्जैक्ट शेप नहीं पढ़नी, किस किस के बीच में। That is, अगर मैं बात करता हूँ किसी एक कर्व की, तो आपको अगर इस टाइप का कर्व बन के आता है तो आपको ये देखना है एक्स एक्सिस पे क्या है, वाई एक्सिस पे क्या है, that is all. इसके अलावा मेहनत ज़्यादा नहीं करनी, स्मार्ट वर्क करना है, एग्जाम ओरिएंटेड preparation करनी है, तभी मार्क्स कम टाइम में ज़्यादा बढ़ेंगे। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करता हूँ साइंस की, तो देखो साइंस के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो कि साइंस बैकग्राउंड से हैं, उन्हें लगता है कि हम नहीं पढ़ के जाएंगे तो भी हमारा काम हो जाएगा। काफ़ी सारे ऐसे जो कॉमर्स या आर्ट्स से, उन्हें लगता है साइंस हम कर ही नहीं सकते। देखो this is not about tenth, twelfth और इलेवेंथ क्लास, यहाँ की जो साइंस है थोड़ी सी अलग आती है, एनसीईआरटी बेस्ड होती है बट पूरे तरीके एनसीईआरटी से नहीं होती। इसका रीज़न समझो, अगर मैं कॉन्स्टेलेशन की बात करता हूँ, इससे सवाल बनता है आपके पेपर में। अब ये एनसीईआरटी से जुड़ा हुआ डायरेक्टली नहीं है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले इसकी थ्योरी समझनी है। I know this is the long way round but you have to do it this way. इसी तरीके आपको पढ़ना है, सबसे पहले आपको थ्योरी पढ़नी है, उसके बाद आप एमसीक्यूज करेंगे। बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं, एमसीक्यूज लेके बैठ जाते हैं। जैसे अगर एग्जांपल में जैसे आपको देता हूँ वेक्टर क्वांटिटी, अब लोग सीधा याद कर लेते हैं कि वहाँ चार ऑप्शन गिवन है, इनमें से अच्छा स्पीड वेक्टर नहीं है। अगला सवाल देखेंगे, उसके अंदर आपको यहाँ पे डिस्टेंस दे रखा होगा। जब तक वेक्टर का मतलब नहीं पता तब तक एग्जाम में सवाल नहीं बनेगा, ये तय है। सबसे पहले थ्योरी डेप्थ में करो, <coughs> उसके बाद आप आगे चलो। सबसे पहले थ्योरी इन डेप्थ आपको करनी है, उसके बाद आपको आगे चीज़ें लेके चलनी है। इसी तरीके अगर मैं आपसे बात करता हूँ केमिस्ट्री की, जब तक आपको रेडॉक्स का मतलब नहीं पता आप नहीं बता पाओगे। एग्जाम्पल में वो कहेगा जी रस्टिंग का बताओ, आपने मान लो याद कर लिया, लेकिन अब वो पूछेगा इसमें आयरन का ऑक्सीडेशन होता है या रिडक्शन होता है। अब हमने तो सिर्फ रिडॉक्स रिडॉक्स पढ़ा था, हमें पता ही नहीं इसका मतलब क्या है। पहले थ्योरी कवर करनी है कि रिडॉक्स में रिडक्शन होता है, ऑक्सीडेशन होता है, जिसमें ऑक्सीजन ऐड होता है या इलेक्ट्रॉन जाता है। सबसे पहले ये चीज़ें कवर करनी है, उसके बाद आप, आपको आगे लेके चलना है। इसके बाद अगर मैं आपसे बात करता हूँ बायोलॉजी की, तो बायोलॉजी में भी सेम चलेगा। सबसे पहले आपको ग्लैंड्स पढ़ने हैं, आपको सिस्टम्स पढ़ने हैं, जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो पूरा पढ़ना है, जितने सिस्टम आपकी बॉडी के हैं ये सारे सिस्टम्स पढ़ने हैं। उसके अलावा ये पढ़ना है यूनिवर्सल डोनर, यूनिवर्सल एक्सेप्टर, ये जितने छोटे छोटे टॉपिक्स हैं आपको सबसे पहले ये पढ़ने हैं। एंड उसके बाद आप सबसे पहले आप थ्योरी कवर करेंगे, उसके बाद आप आगे कवर करेंगे एमसीक्यूज़ को। मुझे उम्मीद है आपको बात समझ आ रही होगी। Theory should be followed by MCQ, इससे उल्टा काम आपको बिल्कुल नहीं करना है।
अब अगर मैं आपसे स्टैटिक की बात करता हूँ, स्टैटिक अपने आप में इतना बड़ा टॉपिक है कि आप, अब मैं यहाँ पे नाम भी लिखने बैठ जाऊँगा तो ये समझो कि पूरा पेज भर जाएगा। स्टैटिक का बिल्कुल अलग से मैं आपको पूरी एक वीडियो दे दूंगा, इसके लिए बिल्कुल परेशान मत होना। बस वीडियो को लाइक करना, मैक्सिमम लोगों तक शेयर करना। अगर आपका रिस्पॉन्स बढ़िया आता है तो स्टैटिक का हम अलग से पूरी एक वीडियो में सिर्फ और सिर्फ स्टैटिक ही मैं आपके साथ डिस्कस कर लूँगा बुक लिस्ट के साथ। तो बस बढ़िया से आप तैयारी अपनी करते रहो। इसके अलावा अगर मैं आपसे करंट अफेयर्स की बात करता हूँ, hundred percent free current affairs मैंने आपको unacademy की स्पेशल क्लासेस में करा रखे हैं जनवरी से लेकर अक्टूबर तक। सबसे पहले आपको वो कवर करने हैं, आपको कुछ नहीं करना, प्रतियोगिता मंत्रा सर्च करना है unacademy पर, बिल्कुल फ्री क्लासेस हैं, वहाँ आप सर्च करके कंप्लीटेड में जाओगे, वहाँ पे आपको सबके सब मिल जाएंगे। इसके अलावा जो लेटेस्ट हैपनिंग्स हैं सिर्फ उन्हें फॉलो करना जो मेजर है। अगर मैं सी ए बी की बात करूँ, सी ए बी में आपको पता होना चाहिए इस समय सी ए बी अगर मैं बोलता हूँ, सी ए बी का आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए। कौन से स्टेट्स की अगर मैं बात करता हूँ नॉर्थ ईस्ट के जो इससे जुड़े हैं, इसके बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या इसमें मणिपुर कवर होता है, नहीं होता है, सिक्स्थ शेड्यूल के अंदर क्या कवर होता है। अब सिक्स्थ शेड्यूल की बात मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इनडायरेक्टली इससे जुड़ा है, तो हो सकता है पॉलिटी में ये सवाल आपको देखने को मिल जाए। इसी के साथ साथ मैं आपको बता देता हूँ कि बहुत सारी तैयारी मैं आपकी यहाँ भी करा दूंगा अगर आप वीडियो को लाइक करते हो, शेयर करते हो। और इसके साथ साथ आपको सारे एजुकेटर्स के सारे कोर्सेज unacademy प्लस पे मिल जाएंगे। उसका रीज़न ये है कि टाइम आपके पास कम है, तैयारी में पूरी जान लगानी है, चाहे वो अभिनय सर के कोर्स हो, चाहे वो आफरीन मैम के हो, रानी मैम के हो, वाईफाई स्टडी, प्रतियोगिता मंत्रा, सभी एजुकेटर्स के सारे कोर्सेज पूरे एक साल के लिए, जिसके अंदर डिस्क्रिप्टिव, प्री, मेन सब कुछ कवर्ड है, आपको इस रेट के अंदर मिल जाएंगे अगर आप डिस्काउंट कोड प्रतियोगिता मंत्रा लगाते हो बिना स्पेस की। मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस यहीं पे करना, अलग से कहीं कुछ नहीं पे करना इसके लिए। बस आपको जब आप प्लान अपना चूज़ करोगे तो फाइनल पेमेंट के समय आपको प्रतियोगिता मंत्रा लिखना है। जैसे ही आप इसे लगाओगे बिना स्पेस के आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, इस रेट में आपको प्लान पड़ जाएगा। अगर आप किसी और कैटेगरी में भी तैयारी कर रहे हो, चाहे वो बैंकिंग है, यूपीएससी है, नीट है, सभी केसेस में सेम डिस्काउंट कोड आपका वैलिड है। बिना स्पेस के आपको एक कोड लगाना है एंड आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। I hope video पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर करके जाना। Thank you so much, God bless you, take care and good bye.